Welcome to my channel and don't forget to subscribe it. अपने बहुमुखी अभिनय के लिए जानी जाने वाली एक प्रतिष्ठित भारतीय अभिनेत्री विद्या बालन का जन्म 1 जनवरी उन्नीस सौ उनासी को चेंबूर, मुंबई, भारत में हुआ था। उन्होंने अपनी प्रारंभिक शिक्षा मुंबई के सेंट जेवियर्स कॉलेज से प्राप्त की, जहां उन्होंने समाजशास्त्र में डिग्री प्राप्त की। बालन के अभिनय करियर की शुरुआत भारतीय मनोरंजन उद्योग में कई उल्लेखनीय प्रदर्शनों के साथ हुई। उन्होंने 2003 में बंगाली फिल्म भालो थेको से सिनेमा में अपनी शुरुआत की, जहां उन्होंने आनंदी की मुख्य भूमिका निभाई। इस फिल्म ने उन्हें आलोचकों की प्रशंसा दिलाई और उनके बॉलीवुड सफर की नींव रखी। विद्या को प्रदीप सरकार द्वारा निर्देशित 2005 की ड्रामा परिणीता में उनकी शानदार भूमिका के लिए व्यापक मान्यता और प्रशंसा मिली। दृढ़ इच्छाशक्ति वाली और स्वतंत्र ललिता बनर्जी की भूमिका ने उन्हें फिल्मफेयर सर्वश्रेष्ठ महिला नवोदित पुरस्कार दिलाया और उन्हें भारतीय सिनेमा में एक होनहार प्रतिभा के रूप में स्थापित किया। बाद के वर्षों में बालन ने कई बेहतरीन प्रदर्शनों के साथ अपनी प्रतिष्ठा को मजबूत किया। उन्होंने 2011 की फिल्म द डर्टी पिक्चर में दक्षिण भारतीय अभिनेत्री सिल्क स्मिता का दमदार किरदार निभाया। इस भूमिका के लिए उन्हें कई पुरस्कार मिले, जिसमें सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार भी शामिल है और जटिल किरदारों में गहराई और प्रामाणिकता लाने की उनकी क्षमता का प्रदर्शन किया। विद्या बालन की फिल्मोग्राफी विविधतापूर्ण और चुनौतीपूर्ण भूमिकाओं के प्रति प्रतिबद्धता को दर्शाती है। उन्होंने कहानी 2012, इश्किया 2010, पा 2009 और भूल भुलैया 2007 जैसी प्रशंसित फिल्मों में अभिनय किया। बालन की भूमिकाओं का चयन अक्सर सामाजिक मानदंडों और रूढ़ियों को चुनौती देता है, जो मजबूत महिला किरदारों को गहराई और बारीकियों के साथ चित्रित करने के उनके समर्पण को दर्शाता है। अपने अभिनय कौशल से परे, विद्या बालन को भारत के फिल्म उद्योग में महिलाओं के मुद्दों और शरीर की सकारात्मकता की वकालत के लिए पहचाना जाता है। वह लैंगिक समानता और सशक्तिकरण की मुखर समर्थक हैं, जो महत्वपूर्ण सामाजिक मुद्दों के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए अपने मंच का उपयोग करती हैं। अपने करियर के दौरान विद्या बालन ने कई पुरस्कार जीते हैं, जिनमें कई फिल्मफेयर पुरस्कार और स्क्रीन पुरस्कार शामिल हैं।
उन्हें भूमिकाओं में उनके बोल्ड चयन, उनकी प्रभावशाली स्क्रीन उपस्थिति और विविध पात्रों में जान फूंकने की उनकी क्षमता के लिए सराहा जाता है। भारतीय सिनेमा पर बालन का प्रभाव उनके अभिनय से कहीं आगे तक फैला हुआ है, जिससे वह आज बॉलीवुड की सबसे प्रभावशाली और सम्मानित अभिनेत्रियों में से एक बन गई हैं। Thank you for watching this video.